विषय हमारा क्या है? Prevention of corruption act. Prevention of corruption act में तीन चीजें मेन है। सबसे पहले कि डेफिनेशन public servant की, ठीक है ना, कि प्रिवेंशन ऑफ corruption act किस पर लगेगा, कौन corruption करे तो वो पनिशेबल होगा। तो पहली चीज है corruption करने वाले की definition, who is a public servant, right. दूसरी चीज है कि इसमें दो चीजों को आप तोड़ सकते हैं। प्रिवेंशन ऑफ corruption act क्या प्रोविजन करता है कि जो corruption कर रहा है यानी जो पैसे ले रहा है वो भी पनिशेबल होगा, और जो पैसे दे रहा है वो भी पनिशेबल होगा in certain conditions. He is considered as abettor, कि भाई आपने अबेटमेंट करा है, आपने धक्का दिया है, आपने उसको आ, उस डायरेक्शन में ले गए हैं कि वो corruption करे, ठीक है ना। तीसरी चीज क्या है कि इस एक्ट में आपके प्रिवेंशन ऑफ corruption act ने क्या किया है, आपके स्पेशल कोर्ट्स को स्टेब्लिश किया है, ठीक है, जहां पर स्पेशल जजेस होंगे जो इन इन क्राइम्स को टैकल करेंगे। और चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि प्रिवेंशन ऑफ corruption act में इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर कौन होगा, किस रैंक का होगा, सीबीआई के केस में, अदर पुलिस के केस में, वो भी इस एक्ट में दिया हुआ है। तो आइए अब ये देखते हैं सबसे पहले कि प्रिवेंशन ऑफ corruption act के अंदर, प्रिवेंशन ऑफ corruption act के अंदर public servant कौन कौन है। पहली चीज क्या है, कोई ऐसा व्यक्ति जिसको सेंट्रल government या स्टेट government पे कर रही हो किसी पब्लिक ड्यूटी के लिए। दूसरी चीज क्या है, जिसको कोई लोकल अथॉरिटी पे कर रही हो। तीसरी चीज क्या है, government चाहे सेंट्रल हो या स्टेट हो, उसने जो कॉर्पोरेशन एस्टेब्लिश करें, एलआईसी, ओएनजीसी, यहां पर जो अथॉरिटीज हो। चौथी चीज क्या है, कोई जज अगर है <clears throat> जो कोई जुडिशियल फंक्शन कर रहा है तो वो public servant के अंदर आएगा। पांचवा, मान लीजिए कोर्ट ऑफ जस्टिस ने, सुप्रीम कोर्ट ने, हाई कोर्ट ने किसी बंदे को पावर दी कि तुम इस डिस्प्यूट के आर्बिट्रेटर हो या मीडिएटर हो, ठीक है ना, तो वो व्यक्ति भी public servant के अंदर आएगा। उसके बाद में मान लीजिए कि government ने या कोर्ट ऑफ लॉ ने किसी बंदे को किसी चीज की लिक्विडिफिकेशन करने के लिए, कोई डिस्प्यूट रेजोल्यूशन के लिए अपॉइंट किया है, वो बंदा आएगा। उसके बाद क्या है कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जो इलेक्शन कराने के दौरान इलेक्ट्रल रोल प्रिपेयर कर रहा है, उसको मेंटेन कर रहा है, पब्लिश कर रहा है, वो public servant के अंदर आएगा। उसके बाद में मान लीजिए कोई cooperative society है, ठीक, तो उस cooperative society के office bearers, लेकिन किस कंडीशन में, जब वो cooperative society सेंट्रल या स्टेट government से पैसे ले रही हो, उस कंडीशन में। उसके बाद कोई ऐसी एग्जाम कंडक्टिंग बॉडी है, एसएससी है या आपकी कोई और बॉडी यूपीएससी है, ऐसे कमीशंस और बोर्ड जो कोई एग्जाम वगैरह कर रहे हैं, कोई सिलेक्शन कर रहे हैं, उनके office bearers आएंगे। university के vice chancellors, governing body, professors वगैरह, ये public servant के अंदर आएंगे। और कोई भी educational, scientific, social, cultural institutions हो जो सेंट्रल या स्टेट government के द्वारा फंडेड हो, वो भी public servant के अंदर आएँगे। दूसरा हिस्सा क्या है, जहाँ से हम यहाँ पर आए थे एडमिनिस्ट्रेटिव ethics में हमने क्या पढ़ा था, हमें अनड्यू एडवांटेज नहीं लेना। तो इन्होंने अनड्यू एडवांटेज को क्या डिफाइन करा है कि कोई भी gratification other than your legal remuneration, legal remuneration मतलब जो बाय लॉ आपको सैलरी और अलाउंसेस मिल रहे हैं, जो बाय लॉ आपको सैलरी और अलाउंसेस मिल रहे हैं, उसके अलावा उससे हट करके अगर आप कोई भी चीज ले रहे हो, भले ही वो कैश में हो, काइंड में हो, किसी थर्ड पार्टी के द्वारा दी जा रही हो, ठीक है, किसी भी तरह का अनड्यू एडवांटेज हो, वो आएगा अनड्यू एडवांटेज में। जरूरी नहीं है कि उसे सिर्फ और सिर्फ कैश में होना चाहिए। उसके बाद हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि सेंट्रल government और प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट, सेंट्रल government और स्टेट government दोनों ऐसे स्पेशल जजेस को अपॉइंट कर सकती है एक एरिया में, जो उस एरिया से निकलने वाले सारे प्रिवेंशन ऑफ corruption Act के केसेस को सुनेंगे। नंबर दो, हमें इसमें एक चीज और ध्यान रखनी है कि जब हम ये कर रहे होंगे तो एक इंपॉर्टेंट चीज क्या बताई गई है कि दो साल के अंदर ये केस खत्म हो जाना चाहिए और उस public servant पर जो इल्जाम लगा है ये केस प्रेफरेबली कोशिश हो कि डेली बेसिस पे चले, यानी कि उस केस की सुनवाई डेली बेसिस पर हो और दो साल का सनसेट क्लॉज लगा दिया है कि दो साल के अंदर ये केस खत्म हो जाना चाहिए। अगर दो साल के अंदर ये केस खत्म नहीं हुआ तो फिर जज को बताना पड़ेगा कि भाई क्यों खत्म नहीं हुआ है, ठीक। उसके अंदर, उसके अलावा इस एक्ट के अंदर में आपका जो जज है उसको एम्पावर किया गया है बहुत सारे केसेस में समरी जस्टिस देने के लिए कि साल भर के अंदर भी वो चाहे तो खत्म कर सकता है। अगली चीज, कौन कौन सी चीजों को ऑफेंस माना गया है एक public servant के लिए? अगर तीन चीजों का ध्यान रखना है, अगर कोई public servant किसी से पैसे ले, अनड्यू, जो ऊपर दिखा था हमने अनड्यू एडवांटेज, किसी से अनड्यू एडवांटेज ले इस इंटेंशन से कि वो उसका कोई काम करा देगा डिसऑनेस्टली या इम्प्रॉपरली। इम्प्रॉपरली मतलब जो प्रोसीजर एस्टेब्लिश है उस ऑर्गेनाइजेशन में उसको ब्रीच करते हुए, ठीक है। ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ, पहला याद है ना, upholding the rule of law, upholding the rule of law को ब्रीच करते हुए अगर वो कोई काम करा रहा है, upholding the rule of law को ब्रीच करते हुए अगर वो कोई काम कराने के लिए आपसे पैसे ले इस इंटेंशन से, तो वो क्या है, वो एक ऑफेंस माना जाएगा। दूसरा, उसने कोई काम इस तरह से करा दिया है उसके रिवॉर्ड पर आपसे पैसा ले रहा है। और तीसरा, अगर वो आपसे इस इंटेंशन के साथ वो बोल रहा है कि भाई आप हमें पैसे दो हम आपका काम करा देंगे, ठीक, तीनों के तीनों केसेस में आपको ये ऑफेंस माना जाएगा, ठीक है ना। और इसमें एक चीज और ध्यान रखिए, कोई बंदा अगर आपसे पैसे ले रहा है अनड्यू एडवांटेज, लेकिन अभी पावर जो प्रोसेस है उसको अब्यूज नहीं कर रहा। मान लीजिए कि आपसे मैंने पांच हजार रुपए लिए कि राशन कार्ड का काम जितनी टाइमलाइन में होता है उतने में ही मैं करा दूँगा, वरना डिले होगा, लाओ पैसे लाओ। तो आपने क्या किया, उस प्रोसेस को अब्यूज नहीं किया, वो प्रोसेस उतने दिन में ही फॉलो हो रहा, लेकिन वो काम करने के लिए आपने लीगल रेम्यूनरेशन के अलावा पैसे लिए।
इसलिए वो अनड्यू एडवांटेज है। बात समझ में आती नहीं समझ में आती है, ठीक है ना? उसके बाद क्या हुआ, अगर मान लीजिए कोई public servant है और वो या तो खुद किसी से अनड्यू एडवांटेज ले रहा है या किसी अपने जूनियर को या जिस पर उस व्यक्ति का इन्फ्लुएंस है उसको इन्फ्लुएंस करके उससे काम करा रहा है, तो दोनों केसेस में वो ऑफेंस माना जाएगा। मतलब आप स्वयं कर रहे हो या फिर आप किसी दूसरे बंदे से करा रहे हो काम अपने इन्फ्लुएंस का यूज करके, दोनों केसेस में मिनिमम तीन साल मैक्सिमम सात साल की सजा विद फाइन। उसके बाद हमें ध्यान क्या रखना है कि आप अगर किसी public servant को ब्राइब कर रहे हैं वो भी ऑफेंस है। किसी public servant को ब्राइब करना, उसको प्रॉमिस करना कि हम ये काम करने के बदले में तुमको पैसे देंगे, हमारा टेंडर निकलवा दो, हम तुमको इतने लाख रुपए दे देंगे, ये भी ऑफेंस माना जाता है। लेकिन इसमें ध्यान क्या रखना है, अगर आपको जबरदस्ती आपके साथ की गई है, अगर आपको कंपेल किया गया है कि नहीं नहीं आप पैसा दीजिए ही, तो आप पर केस नहीं होगा। लेकिन केस कब नहीं होगा? जब आप ऐसा पैसा देने के बाद, ऐसा अनड्यू एडवांटेज देने के बाद एक हफ्ते के अंदर, सात दिन के अंदर लॉ इन्फोर्समेंट को बता देंगे कि भैया इन्होंने हमसे पैसे लिए हैं। उसके बाद हमने देखा कि कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन अगर ऐसा corruption करे तो उनपे फाइन लग सकता है, ठीक है ना। फिर अगर मान लीजिए कोई कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है और कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन में इन्होंने बहुत डेफिनेशन दे दी है कि India के अंदर और India के बाहर उससे फर्क नहीं पड़ता, लेकिन मान लीजिए कोई कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है, वो अपना बिजनेस चलाने के लिए अपने कोई government का मान लो उसे ऑर्डर मिल रहा है, उसके लिए वो पैसे दे रही है, तो उस कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन पर फाइन, हेफ्टी फाइन लगेगा और ये भी एक ऑफेंस माना जाएगा। उसके बाद हमने क्या देखा था कि मान लीजिए एक आ, कोई कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन है और उस कमर्शियल ऑर्गेनाइजेशन में कोई डायरेक्टर है जिसने पूरी ये क्रिमिनल कॉन्स्पिरेसी करी है, जिसने पूरा ये government को जो corruption करने की कोशिश करी है, उस बंदे को हम तीन साल से सात साल की सजा दे सकते हैं। मतलब ऑर्गेनाइजेशन पर फाइन लगेगा, लेकिन ऑर्गेनाइजेशन का जो हेड है, उसके जो office bearers हैं, उसे तीन साल से सात साल का फाइन, तीन साल से सात साल की सजा हम दे सकते हैं, वो ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगर आपने अबेटमेंट करा है तो मैंने आपको पहले ही बोला कि इसमें क्या है कि करप्ट होने वाला और अबेट करने वाला दोनों को, ठीक। क्रिमिनल मिसकंडक्ट क्या है? एक public servant के लिए क्रिमिनल मिसकंडक्ट क्या माना जाएगा? मान लीजिए एज अ public servant आपके जुम्मे में कोई सरकारी प्रॉपर्टी या सरकारी फंड दिया गया, आपने पर्सनल गेन के लिए उसका यूज कर लिया, ठीक, that is a criminal misconduct. दूसरा, अगर इंटेंशनली आपने क्या किया, अपने ऑफिस के दौरान अपने आप को खूब डिसप्रोपोर्शनेट वेल्थ कमा ली, जो आपकी नॉलेजेबल इनकम से बाहर हो, जो आपकी नॉलेजेबल इनकम से बाहर हो, आपकी सैलरी है एक लाख रुपए, प्रॉपर्टी आपके पास ग्यारह हजार करोड़ की है, ठीक है ना, तो if he intentionally enriches himself During the time illicitly during the time of his office तो वो भी आपका बुरा माना मतलब गलत ऑफेंस माना जाएगा और नोन सोर्स ऑफ़ इनकम से बाहर होना चाहिए। और अगर आप हैबिचुअल ऑफेंडर हैं तो पाँच साल से दस साल की सजा आपको मिलेगी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ प्रीलिम्स के लिए, इस एक्ट में यह भी मेंशन है कि who will be IO investigate कौन करेगा इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर कौन होगा। तीन कैटेगरी दी गई हैं। अगर Delhi special police establishment act यानी कि सीबीआई अगर जाँच करेगी तो एक इंस्पेक्टर लेवल का बंदा जाँच कर सकता है ऐसे Corruption की केसेस की। और अगर बॉम्बे, कलकत्ता, मद्रास, अहमदाबाद यहाँ पर कोई करेगा तो एक एसीपी बंदे रैंक का बंदा करेगा। और किसी और स्टेट में अगर होगा तो क्या होगा, एक deputy superintendent of police DSP level का बंदा जो होगा वो जाँच करेगा। सबसे इंटरेस्टिंग क्या है, ये तीनों लोग, ये तीनों इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर बिना मजिस्टेरियल वारंट के तुम्हें अरेस्ट कर सकते हैं और तुम्हें इन्वेस्टिगेट कर सकते हैं, उसके लिए इन्हें वारंट नहीं चाहिए। एक इनेबलिंग प्रोविज़न बनाया गया कि अगर स्टेट चाहे तो इंस्पेक्टर ऑफ़ पुलिस से रैंक के नीचे के बंदे को भी इन्वेस्टिगेशन दे सकती है, उसके पास भी सेम पावर होंगी, ठीक है ना? तो और उसके बाद हमने देखा सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ सैंक्शन वाली। अगर मान लीजिए आप कोई अपनी ऑफिशियल ड्यूटी डिस्चार्ज कर रहे थे और उस दौरान ऑफिशियल ड्यूटी को डिस्चार्ज करते समय कोई काम करा और उस काम की जाँच होनी है, उन्हें लग रहा है कि इस काम में Corruption है, कोई कोल ब्लॉक का ऑक्शन करना था that was your duty as a coal secretary but आपने उसको ऑक्शन करा और उन्हें लग रहा है कि उसमें Corruption है तो ऐसे किसी बंदे को इन्वेस्टिगेट करने से पहले इन्हें अप्रूवल लेना पड़ेगा। अप्रूवल किसका लेना पड़ेगा? अगर वो उस समय पर जब ये आरोप लगाया जा रहा है, उस समय पर अगर वो सेंट्रल government के अंदर था तो सेंट्रल government का अप्रूवल लेना पड़ेगा। उस समय पर अगर वो स्टेट government के अंदर था तो स्टेट government का अप्रूवल लेना पड़ेगा। और उस समय पर अगर वो किसी और अथॉरिटी के अंदर था तो जो अथॉरिटी उसे हटा सकती है आज, उसे उसका अप्रूवल लेकर के हटाना पड़ेगा। ठीक है ना? तो ये चीज़ आप ध्यान रखिएगा, ये आपका है प्रिवेंशन ऑफ़ Corruption Act. ठीक? और यहाँ पर हम पहुँचे कहाँ पर थे, कहाँ से थे? क्या अब आपको ये समझ में आता है ये point? Now you know the legality of it, yes और नो? तो एक तीर से दो शिकार, प्रिवेंशन ऑफ़ Corruption Act भी हो गया और ये वाला पॉइंट भी हो गया। अब बताइए कोई दिक्कत हो तो।